Hello my dear student, welcome to the 11th lecture of CBSE class 11 chemistry from the series of atomic structure. आज इस चैप्टर से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, तो चलिए देख लेते हैं आज का टॉपिक क्या है, quantum mechanical model. कई बच्चों को इस पे काफी डाउट्स होते हैं, इसलिए इस quantum mechanical model को मैं पार्ट बाय पार्ट आपके सामने प्रेजेंट करूंगी। तो आज हम पहले पार्ट को समझते हैं, जहां पे मैं आपको quantum mechanical model का एक इंट्रोडक्टरी आइडिया आपको दूंगी। पहले भी मैंने इस पर छोटा सा एक इंट्रो दिया है, लेकिन आज मैं आपको डिस्क्रिप्टिव आइडिया इस पे दूंगी। तो quantum mechanical model is just like any other atomic model, जैसे बोहर ने दिया था, जैसे कि थॉम्सन ने दिया था। तो फिर इस मैकेनिकल मॉडल को क्यों पढ़े? क्योंकि बोहर का एटॉमिक मॉडल फेल हो गया था, ये आपने पहले मेरे साथ देखा हुआ है। तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जिसके बेसिस पे quantum mechanical model आया, तो वो देख लीजिए। पहला है डुअल नेचर ऑफ मैटर, जो कि डी ब्रॉगली ने दिया था, जहां पे उन्होंने कहा था कि कोई भी छोटा इलेक्ट्रॉन, सब एटॉमिक पार्टिकल जितने भी हैं, चाहे वो जितने भी छोटे हो, वो सिर्फ पार्टिकल नेचर नहीं, वेव नेचर भी दिखाते हैं। और दूसरा था हीजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, जहां पे हीजनबर्ग ने कहा था कि एक साथ हम कभी भी इलेक्ट्रॉन का पोजीशन और उनका स्पीड कभी भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं, जो कि बोहर ने कहा था। तो इन दोनों को आपको अगर अच्छे से समझना है तो आई बटन पे क्लिक करके प्रीवियस लेक्चर देख लीजिएगा। डुअल नेचर ऑफ मैटर के लिए आप लेक्चर नंबर 9 देख लीजिएगा और हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के लिए लेक्चर नंबर 10 देख लीजिएगा। So let's move on to today's topic, that is the quantum mechanical model. तो quantum mechanical model को देने वाले थे स्क्रॉडिंजर, एरिन स्क्रॉडिंजर। एरिन स्क्रॉडिंजर ने हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी और डी ब्रॉगली का जो कंसेप्ट था, दोनों को मिला के उन्होंने कहा था कि भाई अगर इलेक्ट्रॉन वेव है तो उसका एक इक्वेशन जरूर होगा, तो वो है ये इक्वेशन। इस इक्वेशन को देख के घबराइए मत, आपकी किताब में जो इक्वेशन है वो है ये वाला, जिसमें h का मतलब है हैमिल्टनियन ऑपरेटर और E है एनर्जी लेवल। ये इक्वेशन सिर्फ इतना बताता है कि इलेक्ट्रॉन 3D space में atom के अंदर कहाँ पाया जाएगा। हेजनबर्ग ने क्या कहा था कि आप फिक्स्ड कभी भी किसी चीज को बता नहीं सकते हैं, only you can predict of you say the word probability of finding the position of electron in atom. तो ये इक्वेशन देख के इस बंदे की तरह घबराने की कोई जरूरत नहीं है, उछल कूद करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको सिर्फ जानना है इसमें जाई का मतलब क्या होता है, ये जो शिव जी का त्रिशूल है इसका मतलब क्या है। This is a wave function which contains the information about the electron. यही तो हमें चाहिए था कि इलेक्ट्रॉन atom के अंदर है कहाँ, और इसका इंफॉर्मेशन कहाँ से हमें मिलेगा, साई के अंदर मिलेगा। तो साई से ही मतलब है, इसी चीज के लिए तो पूरा हम एटॉमिक मॉडल पढ़ रहे हैं अभी तक।
अभी ये सब इक्वेशन देख के घबराइए मत। I think आपका हालत भी इनके जैसा लग रहा होगा कि दिमाग में इक्वेशन चल रहे हैं, सवाल चल रहे हैं। Don't worry, अभी सारे सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। पहले जो चीज आपको याद रखने की जरूरत है, थिंग्स टू रिमेम्बर, उसमें पहला है जाई। जाई मैंने अभी क्या बताया आपको, this contains the information of electron. फिर आता है जाई स्क्वायर। जाई स्क्वायर का जो कहना है कि 3D space में atom के अंदर electron की पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है। Xi square tells the probability of finding electron in 3D space. बस इन दोनों को याद रखिएगा। अब आ जाते हैं, ये है हमारा लेटेस्ट या फिर quantum mechanical model के हिसाब से एक atom का स्ट्रक्चर। यहाँ देखिए बीच वाला है हमारा न्यूक्लियस और ये है electron भागता हुआ। अब देखिए हाइजेनबर्ग ने क्या कहा था, हाइजेनबर्ग से पहले डुअल नेचर ऑफ मैटर में आते हैं, electron भी एक मैटर है और देखिए electron अपने पीछे क्या कर रहा है, एक वेव जैसा छोड़ता हुआ जा रहा है। तो electron एक वेव नेचर शो कर रहा है, जो कि डी ब्रॉगली ने कहा था। फिर दूसरा हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी, उसमें क्या कहा था कि एट ए टाइम आप कभी भी electron की फिक्स्ड पोजीशन और उसकी स्पीड नहीं बता सकते हैं। जैसे ही बताने जाओगे दूसरे ही पल उसका पोजीशन चेंज हो जाएगा। अभी अगर इसको देखना है तो इस पे मैं क्या डालूंगी, रोशनी डालूंगी, लाइट, that is photon. अब फोटोन का मास इक्विवेलेंट होता है electron के साथ। फोटोन जैसे इस पे गिरेगा तो इसमें क्या होगा, कोलिशन, और इसका electron अपने पाथ से डिफ्लेक्ट हो जाएगा। ऑन that spot क्या हो जाएगा, electron का पाथ चेंज हो जाएगा। तो आप कभी भी electron का पाथ एग्जैक्टली उसकी पोजीशन, स्पीड नहीं बता सकते हैं। तो ये है quantum mechanical model का कंसेप्ट। तो फिर कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे पूरी कहानी चलेगी प्रोबेबिलिटी के ऊपर कि हम कह सकते हैं हाँ यहाँ मिलने की संभावना है या फिर यहाँ इनको पाया जाया जा सकता है। That is the thing. अब आते हैं नेक्स्ट चीज पे। देखिए बोहर तक हमने क्या सुना था, न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या है, ये गोल गोल सर्कल ऑर्बिट, ठीक है, जिसकी दूरी न्यूक्लियस से फिक्स है। क्वांटाइज्ड वर्ड यूज किया था बोहर ने। लेकिन ये है क्वांटम मैकेनिकल, जहां पे देखिए electron 3D space में, ये आपको देख के समझ में आ रहा हो, ये 2D में दिख रहा है और ये 3D में दिख रहा है। तो यहाँ पे जिस जगह पे electron की पाए जाने की प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट होती है, उन चीजों को हम, उन जगह को हम कहते हैं ऑर्बिटल, ठीक है। तो electron का इंफॉर्मेशन, electron का पोजीशन, electron के रहने की जगह कहाँ पे है, एक्चुअल quantum mechanical model कहता है orbital. So this theory is now discarded.
Now it is over. तो अब हमें ऑर्बिटल के बारे में समझना है। तो ऑर्बिट और ऑर्बिटल का एक क्लियर डिफरेंस और डिस्टिंक्ट करने वाला पिक्चर आपके नजरों में जरूर होना चाहिए। तो आइए जरा मैं आपको दिखा देती हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके स्कूल एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू में। अगर हो सके तो इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। ऑर्बिट क्या होता है? Orbit represents the planar motion. सीधी बात बोलो, 2D में electron का motion, and orbital represent three dimensional motion of electron around the nucleus. This is circular in shape, गोल गोल कंगन जैसे होते हैं। They are different in shape from each other. Orbitals के अलग अलग शेप होते हैं जो हम आगे की वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। कुछ गोल होते हैं, कुछ ऐसे डम्बल शेप्ड होते हैं, डम्बल यानी ऐसे जो जिम वगैरह में इस्तेमाल होते हैं। तो ये हम आगे के वीडियोस में देखेंगे, लेकिन वो सर्कुलर नहीं होते हैं। जैसे ऑर्बिट सर्कुलर होते हैं, ऑर्बिटल सर्कुलर नहीं होते हैं। It is a well defined path that revolving electron follows around the nucleus. Well defined path है। वेल डिफाइंड पाथ होने का मतलब क्या है? न्यूक्लियस से इसकी दूरी तय है, राइट? जो क्वांटाइज्ड वर्ड यूज हुआ था। It is simply a region of space around the nucleus where electron are present. Better होगा where the probability of presence of electron is there. हम कह सकते हैं शायद वहां पे electron की पाए जाने की चांसेस ज्यादा है। यहाँ पे हमने क्या कहा, हाँ है electron यही है, बट यहाँ पे हम बोल देंगे क्या, शायद हो सकता है। The orbit theory doesn't satisfy Heisenberg uncertainty, क्योंकि ऑर्बिट थ्योरी में न्यूक्लियस से जितनी जो दूरी होती है electron की वो बता दिया गया था। बोहर ऑर्बिट का फॉर्मूला, बोहर ऑर्बिट का रेडियस का फॉर्मूला था ना, a0n²। तो कैसे आप बता सकते हो अगर हम एक ही टाइम पे उसकी पोजीशन और उसकी स्पीड नहीं बता सकते? How you can tell the radius of the orbit is such such value, you can't say that. तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल तो वहां सेटिस्फाई नहीं होती है, बट ऑर्बिटल में होती है, क्योंकि हम ये पूरी बात क्या कह रहे हैं कि शायद यहाँ पे है और यहाँ पे पाए जाने की चांसेस ज्यादा है, percentage of availability is high but 100% नहीं। Can accommodate 2n electron. देखिए इसमें हमने पढ़ा था K, L, M, N, इनको कहते हैं ऑर्बिट। ये आप क्लास 9 से पढ़ते आ रहे हो। K में कैसे किस तरीके से electron भरा जाता है, 2n square, ठीक है। N जैसे 1 हुआ तो K shell, 2 हुआ तो L, M, N। लेकिन ऑर्बिटल कुछ और है, अभी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। लेकिन ऑर्बिटल में केवल 2 electron आ सकते हैं और ऑर्बिट में 2n square का फॉर्मूला होता है। The planar motion of electron can be designated by K, L, M, N. चलो K छूट गया है, मैं यहाँ लिख देती हूँ K।
And 3D motion of the electron is represented by the orbital, जिनका नाम है SPDF orbital. चलो इसको मैं थोड़ा अच्छे से आपको समझाती हूँ। जैसे देखिए, मान लीजिए मैं आपको एक एड्रेस बताती हूँ, जैसे कोई पर्सन रहता है दिल्ली में, राइट? तो उसका अगर आपको एड्रेस चाहिए तो आप क्या बोलोगे? फर्स्ट उसकी कंट्री बताओगे कि वो किस कंट्री में रहता है। कंट्री क्या होगी उसकी? इंडिया, ठीक है। उस कंट्री के किस सिटी में रहता है, तो सिटी क्या हो जाएगी उसकी? दिल्ली। और फिर उस सिटी में किस जगह पे रहता है, सपोजिटली, जस्ट सपोजिटली वो नोएडा में रहता है। I am just taking it as an example, Noida में रहता है, प्लेस, सॉरी ये प्लेस हो जाएगा। तो उस सिटी के किस प्लेस में रहता है या किस सेक्टर में रहता है, Noida sector 18, something like that. फिर उस प्लेस में किस फ्लैट में रहता है, उस फ्लैट का नंबर, ठीक है, फ्लैट का नंबर मान लीजिए 140, ये उसका एक सही एड्रेस होगा। उसी तरीके से electron का भी एड्रेस हमें क्या, हम तो electron का एड्रेस ही ढूंढ रहे हैं ना कि electron atom के अंदर है कहाँ, कहाँ पे है। तो electron का अगर एड्रेस चाहिए तो पहले हमें पता होना चाहिए शेल। अब शेल क्या है? शेल है हमारा KLMN। Shell के अंदर होता है सब शेल, ठीक है, और सब शेल के अंदर हो जाता है ऑर्बिटल। ऑर्बिटल्स क्या क्या है? ऑर्बिटल्स के टाइप है S, P, D, F। इनके अंदर होंगे electron, बाहर होंगे शेल, फिर उसके अंदर होंगे सब शेल, सब शेल के अंदर होगा ऑर्बिटल और उसके अंदर होंगे electron. इस तरीके से electron का हम पता देते हैं। तो देखिए इस चीज को आपको मैं और अच्छे पिक्टोरियल व्यू से समझाने की कोशिश करती हूँ। जैसे ये हमारा एक atom का स्ट्रक्चर है, ये हो गया हमारा न्यूक्लियस। ये N1 first shell, इसको लिख देती हूँ K, फिर L, फिर M और फिर N। K shell में मेरे कितने सबसेल हैं? एक ही सबसेल है। एक सबसेल में कितने ऑर्बिटल होगा? S orbital, एक ही ऑर्बिटल आएगा। L जो है मेरा n equal to 2 दूसरा शेल है, शेल नंबर 2, इसमें कितने सबशेल होंगे? दो, यानी S और P, दो सबशेल हो गए। और n equal to 3 ये M, इसमें कितने सबशेल होंगे? तीन सबशेल, तो तीन होंगे इनमें ऑर्बिटल S, P, D। जितने सबशेल्स होंगे उतने ऑर्बिटल्स होंगे और इन्हीं ऑर्बिटल के अंदर क्या होंगे? electron. हर ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स पेयर्स में आते हैं। चलिए वो हम आगे देखेंगे। अभी इस electron के एड्रेस को कैसे निकालते हैं उसको समझिए।
क्लास 9 तक आपने कैसे पढ़ा था, 9, 10 तक K L M N ऐसे करके पढ़ा था, और इसमें electron की गिनती कैसे होती थी, 2n square करके, राइट। अब ऐसे नहीं होगी, K L M N के अंदर क्या होगा, सबशेल, और सबशेल के अंदर क्या होंगे, ऑर्बिटल। सबशेल के अंदर हो गया ऑर्बिटल, और ऑर्बिटल कौन कौन से होंगे, S हो सकते हैं, P हो सकते हैं, D हो सकता है, F हो सकता है। और इन्हीं के अंदर एक्चुअली क्या होते हैं, electron. इनके अंदर electron नहीं होते हैं, electron इनके अंदर होता है। So this is how we are going to find the position of electron in an atom. तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं आपको पढ़ाऊंगी क्वांटम नंबर। क्वांटम नंबर्स के भी होंगे 2-3 वीडियो, देखते हैं कितने वीडियो होते हैं, वहां पे मैं आपको एक एक क्वांटम नंबर डिटेल में पढ़ाऊंगी, ठीक है। Azimuthal quantum number, magnetic quantum number, फिर उसके लॉज भी होंगे। चलिए ठीक है, अब आते हैं होमवर्क जो मैंने आपको लास्ट दिया था। ये था मेरा क्वेश्चन और उसका आंसर है ये। अगर आपका भी यही आंसर आ रहा है तो आपके लिए एक थम्स अप तो जरूर बनता है, ठीक है। आज मैं आपको कोई होमवर्क दे नहीं रही हूँ, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। अगर आपको चैनल अच्छा लग रहा है तो जरूर से चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को हिट कीजिए ताकि मेरे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और आई बटन पे जाके प्रीवियस लेक्चर को जरूर से देख लीजिएगा, वरना डाउट रह जाएगा। और अगर कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट में जरूर मुझे मेंशन कीजिए, अपना ईमेल आईडी दे दीजिए, मैं आपको ईमेल करके आपका डाउट डेफिनेटली क्लियर कर दूंगी। Thank you for watching Reactiontube by Sanghamitra Chakraborty. See you at next lecture from the series of atomic structure.